आप देख रहे हैं Live7.
नमस्कार, Live7 विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। दोस्तों, विशेष में आज हम बात करेंगे सीनियर bjp लीडर करिया मुंडा की वेदना। अगर आप झारखंड ही नहीं पूरे देश भर में अगर आप देखेंगे तो भाजपा के भीष्म पितामह में से एक करिया मुंडा की वेदना आखिर लोकसभा चुनाव 2024 के परिणाम के बाद क्यों सामने आई? आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को करिया मुंडा को पत्र क्यों लिखना पड़ा? आखिर वजह क्या थी कि करिया मुंडा जैसे कद्दावर नेता जब उनका उन्नीस, 2019 के चुनाव में टिकट कटता है उस समय उनकी वेदना सामने नहीं आई थी, लेकिन 2024 के चुनाव परिणाम के बाद उनकी वेदना, उनकी कसक क्यों सामने आई? क्यों प्रधानमंत्री को पत्र लिखना पड़ा? आखिर इसकी वजह क्या पड़ी? दोस्तों, वजह है साफ। वजह साफ यह है कि 2024 का जो चुनाव परिणाम आया है और उसमें जिस तरह से पांचों की पांचों ट्राइबल सीट में भाजपा का सुपड़ा साफ हो गया है, इसके बाद करिया मुंडा जैसे समर्पित भाजपा के कार्यकर्ता, भाजपा के नेता को अपने वरिष्ठ नेता जो देश के नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखना पड़ता है। काफी मार्मिक पत्र लिखा है करिया मुंडा ने और उसमें उन्होंने सलीके से जिस बात को कहा है, भले ही भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व अब तक इस हार को लेकर के बैठक नहीं बुलाई हो, इस हार को लेकर के वो किसी तरह की चर्चा नहीं की हो, भले ही 8 सीटों पर जीतने के बाद भी मोदी मोदी के नारे लगा रहे हो, लेकिन करिया मुंडा जैसे सुलझे हुए राजनेता के लिए ये दर्द छिपाना मुश्किल हुआ। आखिर कर क्यों 5 की 5 सीटें जो ट्राइबल के लिए रिजर्व है, भारतीय जनता पार्टी वहां पर चुनाव हार जाती है। और यही वजह है करिया मुंडा ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखा है, राष्ट्रीय अध्यक्ष से कहा है, उनको भी इस बात से आप प्रधानमंत्री से आग्रह किया है कि वो राष्ट्रीय अध्यक्ष को भी इस बात से आग्रह कर, अवगत करा दें कि कितनी वेदना उनके अंदर छिपी हुई है इस हार को लेकर के। ये सभी को ज्ञात है कि 2000 में अलग झारखंड राज्य बना और 1999 में जब प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी चुनाव प्रचार करने के लिए आए थे 2000 के चुनाव के समय, 1999 के लोकसभा चुनाव के समय, तो आपको याद होगा उन्होंने कहा था कि आप हमें झारखंड से सांसद दीजिए, हम आपको अलग राज्य देंगे।
और उनकी आवाज पर झारखंड से भाजपा को 12 सीटों पर जीत मिली थी। 14 में से 12 सीटें जो दक्षिणी बिहार की थी उसमें भाजपा को जीत मिली थी और उन्होंने अपने वायदे को पूरा किया। और जब केंद्र में सरकार बनी उस समय जो है सो उन्होंने जो बिल था उसे स्टेट अलग होने का जो बिल था, बिहार से विभाजन का जो बिल था, उसको पारित करवाया, अलग राज्य का तोहफा दिया। और उस मंत्रिमंडल में अटल बिहारी वाजपेयी के मंत्रिमंडल में करिया मुंडा भी मंत्री थे। आठ टर्म खूंटी के सांसद रहे, लोकसभा के उपाध्यक्ष रहे, पद्मश्री पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित करिया मुंडा को आखिर क्यों लिखना पड़ा ये मार्मिक पत्र, आप अंदाज लगा सकते हैं आखिर संगठन भाजपा की कहां जा रही है। भाजपा संगठन में चार तारीख को चुनाव परिणाम आए, चार के बाद एक बैठक बुलाई गई bjp ऑफिस के सामने एक बड़े रेस्टोरेंट में के भीतर कार्यकर्ताओं को बुलाया गया, जो जीते हुए प्रत्याशी थे उनको बुलाया गया, जो हारे हुए प्रत्याशी थे उनको भी बुलाया गया। सभी प्रदेश के पदाधिकारी वहां बैठे और उस बैठक में हार पर चर्चा नहीं होती है कि आखिरकार जो 26 फीसदी से ज्यादा आबादी ट्राइबल की है झारखंड में, उस जगह भाजपा को मुंह की खानी पड़ती है। पिछले चुनाव में तो तीन सीटें जीती थी 2019 के चुनाव में, लेकिन 2024 के चुनाव में पूरी की पूरी पांचों सीटें भाजपा हार जाती है। इस पर मंथन नहीं होता, इस पर चिंतन नहीं होता, इस पर चर्चा नहीं होती। मोदी 3.0 की सरकार बन गई, उसके बड़ाई में डेली प्रेस रिलीज जारी होते हैं, लेकिन अभी तक प्रदेश नेतृत्व ने इस और काम नहीं किया है कि वो कैसे करके, आखिर वजह क्या हुई इस हार की, आखिर क्यों ट्राइबल सीटों पर भाजपा को मुंह की खानी पड़ी है। क्या अकेले कल्पना सोरेन जो है सो भाजपा के गले से, गले के भीतर से वो तीन की तीन सीटें निकाल ली, जबकि इस बार भाजपा ने प्रयोग भी किया था ट्राइबल सीटों पर। congress से जीती हुई सांसद गीता कोरा को सिंहभूम में खड़ा किया था भाजपा में शामिल करा करके। गुरु जी की बड़ी पुत्र वधु सीता सोरेन को दुमका में खड़ा कराया था, सुनील सोरेन का टिकट कट, काट करके देने के बाद टिकट काट के, और इसके बाद भाजपा को मुंह की खानी पड़ती है। लेकिन अभी तक एक बार भी चिंतन मंथन मनन इस विषय पर नहीं होता है। और बड़ी बात तो यह है कि प्रदेश में बैठे हुए पदाधिकारी जो है सो इस गुमान में जी रहे हैं कि आगे वो लोग जो है सो सिर्फ हेमंत के ऊपर तीर चला करके, हेमंत के खिलाफ बोल करके वो आगे कर लेंगे, लेकिन जहां जा जब जब हेमंत को या गुरुजी के फैमिली को टारगेट किया गया है, तब तक भाजपा को जो है सो मुंह की खानी पड़ी है। और आपने देखा कि 2019 के विधानसभा चुनाव में 28 में से 26 सीटें यूपीए गठबंधन, जो अभी की इंडिया गठबंधन है, वो लेके गई थी विधानसभा की। और इस बार तो और हालत खराब हो गई भाजपा की कि 2019 के लोकसभा चुनाव में जहां भाजपा को 12 सीटें मिली थी ट्राइबल के लिए, रिजर्व विधानसभा की सीटें हैं, वहां इस बार मात्र भाजपा को जो है वो सीटें जो मिली हुई है वो 5 सीटें हैं, सिर्फ 5 सीटें। वो भी 5 सीटें वैसी हैं, आप अगर देखेंगे दुमका, जामा, घाटशिला, पोटका और सरायकेला, ये 5 सीटें। रांची शहर की आधी जो एचईसी का एरिया जो पड़ता है उस एरिया में खिजरी विधानसभा की सीट है, वो सीट भाजपा लूज करती है। और आपको मैं बता रहा हूं कि क्या लिखा करिया मुंडा ने प्रधानमंत्री जी को, जो पत्र में लिखा है, उन्होंने जो लिखा मैं हूबहू उनको पढ़ता हूं। मेरे प्रिय भाई नरेंद्र मोदी जी, भारत के 18वीं संसद के यशस्वी माननीय प्रधानमंत्री जी, सप्रेम नमस्ते। सर्वप्रथम आपके तीसरी पाली एनडीए के 60 के दशक पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद आपको पंत प्रधान बनने की कोटि कोटि बधाई। आप एनडीए के नेता मनोनीत हुए, आप एनडीए के नेता मनोनीत हुए, इसकी भी बहुत बहुत शुभकामना। भारतीय जनता पार्टी के पूर्व अध्यक्षों श्रद्धेय अटल जी, आडवाणी जी, श्री मनो-, श्री मुरली मनोहर जोशी जी से लेकर आज तक 60 दशक हमने विजय पराजय के साथ तत्कालीन जनसंघ से आज तक के भारतीय जनता पार्टी के 14 माननीय अध्यक्षों के साथ कार्य का अनुभव आपके साथ साझा कर रहा हूं। इसके लिए अनहद शब्द उपयुक्त है। कर्मण्येवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन मां कर्म फले हेतु भूर्मा ते संगोत्सव कर्मणि। आपके अद्भुत दैविक नेतृत्व ने आपको, आप, नेतृत्व ने आपने भारत को शीर्ष पर स्थापित किया है और इस कारण आप यह विश्व की विशाल पार्टी संगठन के रूप में स्थापित हुआ है। आपके नेतृत्व में और सफलीभूत होगा और वह होना भी चाहिए। आज परिणाम प्रतिकूल आए हैं, इस परिस्थिति में भी आपकी स्थिर प्रज्ञता को देख अचंभित हूं। आपके 4 जून और 5 जून के संबोधन को अक्षर अक्षरशः सुनकर मैं गर्व से अंदर से आपको साधु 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 कहने को विवश हूं। आप यशस्वी हो, यह मेरी शुभकामना है। और अब इसके बाद जो करिया मुंडा जी ने लिखा है इसको जरा गौर कीजिए, गौर कीजिएगा। साथ ही उम्र के इस पड़ाव पर झारखंड के संगठन की वास्तविक स्थिति, झारखंड के संगठन की वास्तविक स्थिति और भगवान बिरसा मुंडा के जन्मभूमि और अन्य 4 जनजातीय सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के पराजय से आहत हूं।
आप इनके वाक्य को देखिए, सेंटेंस को देखिए आप। साथ ही उम्र के इस पड़ाव में, यानी 89 साल के हैं, नवासी साल के हैं करिया मुंडा जी, और उन्होंने लिखा है कि साथ ही उम्र के इस पड़ाव पर झारखंड के संगठन की वास्तविक स्थिति और भगवान बिरसा के जन्मभूमि और अन्य चार जनजातीय सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के पराजय से आहत हूं। माननीय अध्यक्ष जी को आप इस मेरी चिंता से अवगत कराएंगे, यानी राष्ट्रीय अध्यक्ष को भी अपनी चिंता से अवगत कराने का आग्रह प्रधानमंत्री से किया है करिया मुंडा जी ने। साथ ही पूज्य अटल जी के झारखंड की चिंता भारतीय जनता पार्टी और आपका स्नेह इस राज्य को मिलता रहेगा, यह विनयवत प्रार्थना है। मेरे नवासी की उम्र में मेरी चिंता इस राज्य के जनजातीय स्मिता संस्कृति को लेकर है, इसे आप समझ सकते हैं। विपरीत परिस्थितियों में आप विजयी यशस्वी हो, यह कामना है। आपको समर्पित लक्ष्मण राज सिंह मरकाम की कविता के कुछ अंश आपको मैं सुनाना लिखना लिख रहा हूं, उसे आप गौर से पढ़ेंगे, देखेंगे। और उसमें उन्होंने जो कविता के अंश हैं वो लिखे हैं। हे नरेंद्र तू कभी घबराना मत, छली प्रपंची है बाहर भीतर, इसके इनसे इनके झांसे में आना मत। है बाकी अभी तो कई धर्म युद्ध सारा, भीतर के अंतर्मुखी निष्क्रिय क्रुद्ध विक्षुब्ध हो अवसाद मुक्त संशय चक्रव्यूह निरुद्ध, ये बहता अंतर का रक्त देख भरमाना मत, हे नरेंद्र तू कभी घबराना मत। द्रुपद पुत्री का नित्य होता चीर हरण है, प्रसुप्त यह जनमानस हिंदू का होता वीर हरण। महाकाल से ले विस्कंठ में करो वरन, गरल को कर संचय बस तुम झुंझलाना मत, हे नरेंद्र तुम कभी घबराना मत। केसर रक्षण करते सदा संकेत सजग किया, कोटि मरीच भीतर बाहर मुंह खोल सभी दिखा दिया। दीवा स्वप्न हम देख रहे उससे हमें जगा दिया, रख वेदना अंतर की अपनी प्रतिभा कभी बनवाना मत, हे नरेंद्र तुम कभी घबराना मत। भारत माँ को खंडित करने कई पाक दोबारा गढ़ने को, तुर्कन गजवा इंद तक लड़ने को, हिंदू बांट बांट जात जाति में कटने मरने को, हे हाथ तेरे गांडी इनको मर्दन को, सजग किया इस घड़ी में नरेंद्र तुम घबराना मत। लक्ष्मण सिंह मरकाम लक्ष्य की ये कवि, कविता उन्होंने लिखी। और उसके बाद पुनः मेरी अनंत शुभकामनाएं, आप यशस्वी हूं, आपका ही करिया मुंडा। आपने देखा किस तरह से उन्होंने अपनी वेदना को, जो चुनाव में पांच जनजातीय सीटों पर जो हार मिली है भारतीय जनता पार्टी को, उसके, उसको लेकर के किस तरह से अपनी वेदना उन्होंने प्रधानमंत्री को पत्र लिखकर प्रकट किया है। ये एक श्रेष्ठ नेता, वरिष्ठ नेता का अगर इशारा है भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश नेतृत्व को, और इस पर भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व विचार नहीं करती है, इस जो उनकी वेदना है करिया मुंडा जी की, जो उनके कष्ट है करिया मुंडा जी के, जो पत्र उन्होंने प्रधानमंत्री को लिखा है, इस पत्र के आलोक में अगर भारतीय जनता पार्टी के का प्रदेश संगठन अभी भी इस ओर विचार नहीं करता है तो आप समझ सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व अब किस सोच के साथ आगे काम कर रहा है। दोस्तों, आपको याद होगा कि उन्नीस सौ नवासी में भारतीय जनता पार्टी का खाता झारखंड की पांच सीटों पर, यानी दक्षिणी बिहार की पांच सीटों पर खुला था, जिसमें गिरिडीह, गोड्डा, हजारीबाग, खूंटी और कोडरमा की सीट थी। और इसके बाद से भाजपा 2004 को अगर छोड़ दिया जाए तो कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा, सीटों में लगातार बढ़ोतरी ही हुई। और आपको आश्चर्य होगा कि जो सीट अभी भाजपा के लिए सबसे कठिन सीट बनी हुई है राजमहल, वहां से भी भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव जीता है। और उन्नीस सौ इक्यानवे में अगर आप देखेंगे, इक्यानवे के चुनाव परिणाम को देखेंगे, धनबाद, रांची, लोहरदगा, खूंटी, पलामू में भाजपा की जीत होती है। उन्नीस सौ छियानवे में 12 सीटों पर, ये पांच से बढ़ करके 12 सीटों पर भाजपा जाती है। उन्नीस सौ छियानवे में जमशेदपुर, रांची, गिरिडीह, धनबाद, हजारीबाग, लोहरदगा, खूंटी, पलामू, कोडरमा, गोड्डा, सिंहभूम और चतरा। जो सिंहभूम सीट जीतने के लिए, जिस सिंहभूम सीट को भाजपा अपने कब्जे में करने के लिए हर तरह का हथकंडा अपना रही है, लेकिन अपने संगठन को वहां कैसे मजबूत किया जाए इस पर ध्यान नहीं देती है। बाहरी जो दूसरे दल के नेता हैं उसको ला करके सोचती है वो किला को अपने पाले में कर लेंगी, तो वो नुकसान इसको भुनाना पड़ता। बारह सीटों पर उन्नीस सौ छियानवे में भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती थी। उन्नीस सौ अंठानवे में ग्यारह सीटों पर चुनाव जीती थी, धनबाद, गिरिडीह, रांची, जमशेदपुर, हजारीबाग, दुमका, राजमहल, जो अभी भाजपा के लिए सबसे कठिन सीट बनी हुई है राजमहल की, उन्नीस सौ अंठानवे में भाजपा वहां चुनाव जीत चुकी है। पलामू, कोडरमा और गोड्डा, चतरा सीट पर भाजपा ने जीती थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में अटल जी के आह्वान पर, जो अटल जी ने आह्वान किया था कि अलग झारखंड राज्य का तोहफा देंगे, आप हमारे पास सांसद भेजिए, हमको विजयी बनाइए, आपको अलग राज्य का तोहफा देंगे। और 2000 में 15 नवंबर 2000 को अलग राज्य का तोहफा दिया अटल बिहारी वाजपेयी ने। और उस समय भाजपा को 12 सीटें आई हुई थी, धनबाद, गिरिडीह, रांची, जमशेदपुर, हजारीबाग, लोहरदगा, खूंटी, दुमका, रांची, पलामू, गोड्डा और सिंहभूम। दुमका सीट पर भी गुरुजी के विजय रथ को रोका गया था अंठानवे और निन्यानवे में। बाबूलाल मरांडी उस समय चुनाव जीते थे दुमका से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर। और इसके बाद 2004 का तो सभी को पता है कि चौदह में से तेरह सीटें हार गई थी भारतीय जनता पार्टी, मात्र एक सीट कोडरमा की सीट बची थी जो बाबूलाल मरांडी चुनाव जीते थे। लेकिन 2009 में फिर से भाजपा जो है सो कम बैक करती है, जो 2004 में झटका लगा था उससे कम बैक करती है, लेकिन दो हज़ार उन्नीस निन्यानवे और छियानवे वाला रिकॉर्ड स्थापित नहीं कर पाती। लेकिन 2014 में जब मोदी की लहर चलती है तो फिर छियानवे और निन्यानवे का रिकॉर्ड भाजपा दोहराती है, 12 सीटों पर चुनाव जीतती है, जिसमें खूंटी, धनबाद, गिरिडीह, कोडरमा, हजारीबाग, रांची, गोड्डा, चतरा, जमशेदपुर, सिंहभूम, लोहरदगा और पलामू की सीटें हैं। 2019 में भी 12 सीटें एनडीए गठबंधन को आती है। अपने तत्कालीन उस समय के जो सांसद थे गिरिडीह के, उनका टिकट काट के गठबंधन के तहत ajsu पार्टी को टिकट दी जाती है उन्हीं 2019 के चुनाव में, लेकिन 12 सीटें भाजपा को मिलती है। लेकिन 2024 में गठबंधन भी होता है ajsu के साथ। भारतीय जनता पार्टी लगातार ये कहती है कि 2019 का विधानसभा इसलिए चुनाव इसलिए हारे थे कि उस समय ajsu पार्टी के साथ हमारा गठबंधन नहीं हुआ था और कई सीटें थी जो 2000 3000 वोटों से हमारे थे, जो वोट ajsu के खाते में गया था। अगर साथ रहते तो हम लोग पूर्ण बहुमत की सरकार फिर बनाते। लेकिन जब 2024 में गठबंधन होता है तो भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन को तीन सीटों का नुकसान होता है और तीनों को तीनों सीटें जो नुकसान होती है वो भारतीय जनता पार्टी की नुकसान होती है। और यही दर्द है करिया मुंडा का जो उन्होंने प्रधानमंत्री को पत्र लिखा। जनजातीय समाज से आते हैं, जनजातीय समाज में उतने लंबे अरसे तक या तो गुरुजी सांसद रहे हैं या तो फिर करिया मुंडा सांसद रहे हैं झारखंड में। और एक तरह से अगर कहा जाए तो भारतीय जनता पार्टी के भीष्म पितामह हैं झारखंड के वो, अटल आडवाणी के साथ काम करने वाले नेता। और जब उनकी वेदना नवासी साल के 89 वर्ष की एज में जब उनकी वेदना निकलती है, प्रधानमंत्री को जब वो पत्र लिखते हैं, अपने कष्ट से उनको अवगत कराते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के संगठन में करिया मुंडा ने तो आवाज भी उठा दी, प्रधानमंत्री को पत्र भी लिख दिया, लेकिन कैसे कई ऐसे समर्पित कार्यकर्ता हैं जो अपने आप को कुंठित महसूस कर रहे हैं, वो बोल नहीं पाते, कह सकते हैं अनुशासन के दायरे में रहकर रहकर वो काम कर रहे हैं, वो बोल नहीं पाते। करिया मुंडा जी ने भी कहीं पर कोई बयान नहीं दिया, सिर्फ पत्र प्रधानमंत्री को लिखा है और पत्र में सिर्फ एक लाइन जो उन्होंने लिखा उसमें उन्होंने सारा कुछ कह दिया कि किस तरह से संगठन जो है सो निष्क्रिय हुआ है इस चुनाव के दौरान में, खास करके ट्राइबल सीटों पर। अर्जुन मुंडा केंद्रीय मंत्री थे, जनजातीय कार्य मंत्री थे, वहां पर केंद्र सरकार में जनजातीय मंत्री थे, वो अपना सीट जो है सो हारते हैं और एक, एक हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार मतों से नहीं, पौने दो लाख मतों से चुनाव हारते हैं। और ये वही सीट है जिस सीट से करिया मुंडा आठ बार चुनाव जीते थे। मैंने आपको बताया कि पिछले मरतबा जब 2019 में टिकट कटा करिया मुंडा का एज फैक्टर को लेकर के, तो उस समय यह कहा जा रहा था कि करिया मुंडा जो है सो अगर नाराज हो जाएंगे तो खूंटी सीट निकलना मुश्किल होगा, लेकिन उस समय भी करिया मुंडा ने बढ़ चढ़कर अपना साझेदारी, अपनी साझेदारी पार्टी के साथ दी थी। और इस चुनाव में भी हर दिन वो अपने कैंडिडेट के लिए काम करते हुए दिखे थे।
लेकिन एक होता है कि जब सक्रिय राजनीति में लोग रहते हैं तो उसका एक जलवा अलग होता है, और जब राजनीति से साइड हो जाते हैं, बैठ जाते हैं, तो उसके बाद उनके महत्व कम होते हैं। और अर्जुन मुंडा, जिनको वहां से टिकट दिया गया, अर्जुन मुंडा वहां से चुनाव लड़े, वो चुनाव हारते हैं केंद्रीय मंत्री रहते हुए। साहब आप ये तो देखिए, अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उनको टिकट दिया जाता है सुदर्शन महतो के सिटिंग एमपी के टिकट को काट करके, और वो अपने विधानसभा सीट में जहां से वो विधायक हुआ करते थे वहां लूज कर जाते हैं। ये तो स्थिति बनी हुई थी भारतीय जनता पार्टी के ट्रैवल सीटों पर। और जब कोई कुछ बोलता है, कोई कार्यकर्ता, साहब आश्चर्य तो तब होता है कि जब कोई अपनी वेदना प्रकट करता है तो उनके ऊपर तानाशाही करने का आरोप लगाया जाता है, उनके ऊपर सवर्ण होने का आरोप लगाया जाता है। एक महामंत्री के द्वारा यह कहा जाता है कि ये उन लोगों की फितरत में होती है इस तरह की बातें। कभी नहीं देखा गया था कि चुनाव के दौरान इस तरह के शो कॉज लेटर जाते हैं, जवाब पूछा जाता है अपने विधायकों से, अपने सांसदों से, अपने मंडल अध्यक्षों से। वो काम इस बार के चुनाव में हुआ। लेकिन जिस जगह पर संगठन कमजोर थी, जहां पर चुनाव हार रहे थे, वहां पर ध्यान नहीं जा रहा था संगठन में बैठे हुए नेताओं का। हजारीबाग और धनबाद सीट पर क्या हो रहा है, इस पर सबका ध्यान था। धनबाद सीट पर विरोध हो रहा था, जाहिर तौर पर आप समझ सकते हैं विरोध के कारण क्या थे। और उसमें यह कहते हुए कि विधायक जो है सो नहीं जाते हैं, अगर शिकायत करते हैं कैंडिडेट कि विधायक नहीं जा रहे हैं, खुलकर प्रचार साथ नहीं दे रहे, तो उनसे जवाब पूछा जाता है। लेकिन उस कैंडिडेट से यह जवाब नहीं पूछने की हिम्मत करते हुए पार्टी संगठन कि भाई आपने किस हिसाब से, किस सबूत के आधार पर आपने कह दिया कि जो रणधीर वर्मा चौक पर जब वो आंदोलन कर रहे थे तो वहां के सांसद और विधायक नहीं आए, या तो वो कोयला तस्करों से, कोयला माफिया से डरते हैं या उनको कुछ मिलता है, इस पर जवाब तलब नहीं होता है। जब भारतीय जनता पार्टी की सोच इस प्रकार की हो जाती है, भारतीय जनता पार्टी जैसी पार्टी की जो अपने आप को पार्टी विद डिफरेंस कहती है, जो संगठन के माध्यम से काम करती है, अगर संगठन में बैठे हुए लोगों की पूछ नहीं होती है पार्टी में, जो पहले के कार्यकर्ता, समर्पित कार्यकर्ता है, उसको दरकिनार कर दिया जाता है, चाहे वो टिकट बंटवारे के मामले में हो या फिर पद देने के मामले हो, प्रदेश समिति में रखने के मामले में हो, हर तरह से अगर आप देखेंगे तो उन समर्पित कार्यकर्ताओं को तरजीह नहीं दी जाती है, तो ये स्थिति आएगी। और इसी का इशारा करिया मुंडा ने अपने पत्र में किया है। और साफ तौर पर जो उन्होंने संगठन पर सवाल खड़े किए हैं वो इस बात की ओर इशारा कर रहा है कि संगठन में सब कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, और नतीजा तो आपने देख ही लिया।
अब देखना दिलचस्प ये होगा कि प्रधानमंत्री के पास जब कोई पत्र जाता है तो प्रधानमंत्री उसे रद्दी की टोकरी में नहीं डालते। एक बहुत बड़ी खासियत है उनकी, वो हर उस चीज को देखते हैं और हर चीज को वो उस पर मनन करते हैं, उसके बाद उससे जानकारी लेते हैं। अब देखना यह है कि 8 तारीख को जो पत्र करिया मुंडा के द्वारा दिया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को और उसमें जो जिक्र किया है झारखंड के संगठन के बारे में, इस पर वो राष्ट्रीय अध्यक्ष से क्या राय मशविरा करते हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ क्या बातचीत होती है, उस पर आगे कार्रवाई करने की क्या रणनीति बनती है, या उस पर जांच करने के लिए, या यूं कहें कि उस पर जो है सो पूरी चीजें जानकारी लेने के लिए, क्योंकि ये तो तय मान के चलिए कि जो स्थिति बनी है झारखंड में, तो झारखंड का ऑपरेशन तो होगा, झारखंड भाजपा का ऑपरेशन होगा। अभी तो सरकार बन रही है, मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है, मंत्रियों के पद बटे हैं और इसके बाद जिन जिन प्रदेशों में भाजपा की स्थिति गड़बड़ाई है, डगमगाई है इस चुनाव में, वहां का तो एक मर्तबा जो है सो पूरी तरह से मान के चलिए कि मंथन होना है संगठन का, और झारखंड में भी होगा। झारखंड में जो कुछ पदाधिकारी जो बैठे हुए हैं, जो अपने आप को एक तरह से कहिए तानाशाही प्रवृत्ति में नजर आ रहे हैं, उसका भी जो है सो उसकी भी पूछताछ होगी, उसकी भी जानकारी ली जाएगी। और इसके बाद देखना यह होगा, करिया मुंडा जी ने पत्र लिखा कि करिया मुंडा छोटे मोटे नेता नहीं है, उनको छूने वाले झारखंड भाजपा में भी कोई नेता नहीं, उनके कद को छूने वाले एक भी नेता नहीं है। और अब स्थिति क्या बनती है आगे, इस पर क्या होता है, यह देखना दिलचस्प होगा। बहरहाल भारतीय जनता पार्टी के पास भी ये सूचना मिली होगी प्रदेश संगठन को कि करिया मुंडा ने जो पत्र लिखा है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी अपनी तरफ से प्रदेश संगठन क्या कुछ इस पर मंथन करती है, क्या कुछ हार के कारणों का आ, के तह में जाती है या नहीं जाती है, या फिर जो ट्राइबल वोट खिसकते जा रहे हैं, जो घटकर सैंतीस फीसदी वोट मात्र मिले हैं भारतीय जनता पार्टी को, जबकि इंडिया गठबंधन को पचास फीसदी ज्यादा वोट ट्राइबल के मिले हुए हैं। तो यही अंदाजा लगा सकते हैं कि तेरह परसेंट का जो गैपिंग हुआ है पिछले चुनाव और इस चुनाव में, जो ज़्यादा बड़ा अंतर खाई जो पड़ी हुई है ट्राइबल वोटर वोट, वोटों के बीच में, इस पर भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश संगठन क्या कुछ आगे स्टेप उठाता है, क्या कुछ कदम बढ़ाता है, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन एक चीज तो तय मान के चलिए कि करिया मुंडा ने अपने कलम के माध्यम से प्रधानमंत्री को जो पत्र लिखा है, उसमें झारखंड भाजपा के वर्तमान संगठन की पोल खोलकर रख दी है। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.